हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आज एक और नई प्रॉपर्टी लेके आपका अपना घर बनाने का सपना पूरा करने के लिए, अपनी कोठी बनाने का सपना पूरा करने के लिए मैं एकता EKAV GROUP से आपके लिए एक प्रॉपर्टी लेके आई हूँ। ये जो प्रॉपर्टी मैं लेके आई हूँ आपके लिए पटियाला रोड से कनेक्टेड मेरी ये प्रॉपर्टी है। इंडिपेंडेंट विला आज आपके लिए मैं लेके आई हूँ। साइज की बात करूंगी मैं, जो आपके लिए आप इंडिपेंडेंट विला लेके आई हूँ ये 130 गज में 3 बेडरूम का ड्यूप्लेक्स विला मैं आपके लिए लेके आई हूँ। सबसे पहले मैं आपको इसका एलिवेशन दिखाना चाहूँगी। जैसे ही आप इसका एलिवेशन पार्ट देखते हैं, एलिवेशन में अगर आप देखेंगे बहुत ही अच्छे यूनिक चीज़ों के साथ हम लोगों ने लाइटिंग, थंडर शीट्स का यूज़ करके बहुत ही अच्छा एक एलिवेशन आपको दिया है। चलिए जल्दी से चलते हैं अपने घर की तरफ। जैसे ही आप घर के अंदर एंटर करते हैं, पूरा एरिया जो है एल शेप में ये आपको पूरा एरिया जो मिल रहा है ये टाइल वर्क के साथ आपको एज इट इज ही मिलने वाला है। एक छोटी गाड़ी जो है वो आप अपनी घर के अंदर पार्क कर सकते हैं। यहाँ, यहाँ पे एक सिटिंग पॉइंट अपना बनाना चाहते हैं वो बना सकते हैं। टू व्हीलर्स के लिए आपको यहाँ पे पार्किंग मिलेगी और वॉशिंग के लिए कोई गाड़ी वॉश करनी है, बाइक वॉश करनी है तो उसके लिए टैप्स का प्रोविजन हम लोगों ने आपको यहाँ पे दिया हुआ है। मेरा ये जो ड्यूप्लेक्स आपको मिलने वाला है ये आपको एंट्री पे ही सबसे पहले मैं अगर आपको दिखाना चाहूँगी ये डोर की क्वालिटी, यहाँ पे जितना भी वुड वर्क आपको मिलने वाला है वो आपको पॉलिश वर्क मिलने वाला है। बहुत ही सुपीरियर क्वालिटी के साथ आपको ये सारा काम मिलने वाला है। ये ड्यूप्लेक्स है, आपकी जो स्टेयर्स है वो अंदर से ही जा रही हैं। तो मेरे यहाँ पे सबसे चढ़ी बड़ी चीज़ जो हम लोगों ने यूज़ करी है वो ये स्टेयर्स के पार्ट को यूज़ किया है। ये जितना नीचे का स्टेयर्स का पार्ट है इसको हमने अपने स्टोरेज पॉइंट ऑफ व्यू से जो है वो यूज़ किया है। यहाँ पे हम लोगों ने बनाया है मंदिर, तो ये आ जाती है आपके मंदिर की स्पेस। यहाँ पे ये जो एंट्री वाला पार्ट आप देख रहे हैं, क्योंकि ये ड्यूप्लेक्स है तो हम लोगों ने इसको डबल हाइटेड बनाया है, जो शैंडलर लगा के आपको दिखाया है कि आपके पास यहाँ पे इंटीरियर को अपने एनहांस करने के लिए कितनी अच्छी स्पेस अवेलेबल है। ये पूरा विला मैं आज आपको दिखाने वाली हूँ, ये मैं आपको विदाउट लाइट दिखाने वाली हूँ। लाइटिंग में तो आपको हर चीज़ बहुत प्यारी लगती है, बिना लाइट के नेचुरल लाइट कितनी मिल पा रही है ये आज मैं आपको यहाँ पे बताना चाहती हूँ। जैसे मैंने आपको बताया था वो मेरी मेन एंट्री है, तो मेरे ड्राइंग रूम से ये आपको मिल जाती है सेकंड एंट्री। सेकंड एंट्री पे भी आपको जो है वो डोर जो है वो एज इट इज ही मिलने वाले हैं। बहुत ही अच्छा आपके पास यहाँ पे जो है वो ड्राइंग रूम एरिया आ जाता है। ड्राइंग रूम में आप देख पा रहे हैं बहुत अच्छे से हम लोगों ने सोफा इंस्टॉल किया है, साथ में सेंटर टेबल हम लोगों ने इंस्टॉल किया है, तो बहुत ही अच्छी खासी स्पेस मूव करने के लिए आपके पास यहाँ पे रहती है। आप ड्राइंग रूम में फॉल सीलिंग देख रहे हैं, फॉल सीलिंग बहुत ही प्यारी वुडन वर्क के साथ पॉलिश वर्क ऊपर यूज किया हुआ है। ये भी आपको जो है वो एज इट इज ही मिलने वाली है। नॉर्मली हम लोगों को फॉल सीलिंग के नाम पे जो है वो कॉर्नर कॉर्नर मिलते हैं, वो ऐसा नहीं है।
ये आ जाता है आपका ड्राइंग रूम का एलईडी पैनल। ड्राइंग रूम का मेरा जो एलईडी पैनल है ये भी आपको स्टोरेज के साथ जो है वो एज इट इज ही मिलने वाला है। विला दिखा रही हूँ, ये मैं आपको सैंपल विला दिखा रही हूँ क्योंकि मैंने आपको बताया ये गेटेड सोसाइटी के अंदर आपके पास विला है। तो जो चीज़ें अभी इसमें नहीं दे रहे हैं वो दे रहे हैं आपका ये फर्नीचर। बट अगर आप आउट ऑफ सिटी से हैं, कहीं बाहर स्टेट से हैं, आप अम्बाला से हैं, गुड़गांव से हैं, करनाल से हैं, punjab के किसी ऐसी जगह से हैं कि आपको लग रहा है मुझे एक ही बिल्डर सारी चीज़ें कंप्लीट कर दे, तो वो ऑप्शन भी आपको मिल जाएगी। अगर आप फर्नीचर के साथ ये विला कंसीडर करना चाहते हैं तब भी हम आपको इस स्टेज पे ये प्रोवाइड कर सकते हैं। ये आ जाता है मेरा डाइनिंग एरिया, मेरे किचन के बिल्कुल ऑपोजिट और मेरे ड्राइंग के बिल्कुल सेंटर में ये आ जाता है मेरा डाइनिंग एरिया। अब डाइनिंग एरिया के बिल्कुल सामने अगर मैं देखूंगी तो ये बड़ी सी कैबिनेट आपको जो है वो हम लोग खुद ही बना के दे रहे हैं। ये क्रॉकरी कैबिनेट आ जाती है, इसमें अंदर जितनी भी शेल्फ है वो ग्लास की आपको जो है बिल्डर शेल्फ्स बना के दे रहे हैं। और यहाँ पे आप अपना माइक्रोवेव या ओटीजी जो भी आप अपना यहाँ पे इंस्टॉल करना चाहते हैं वो भी कर रहे हैं। फॉल सीलिंग अगर आप देखेंगे तो इसमें फॉल सीलिंग भी आपको जो है वो डिफरेंट मिल रही है। एलईडी लाइट्स आपको साइड पे मिल रही हैं, बीच में वुड वर्क के साथ आपको स्ट्रिप लाइट का काम किया हुआ मिल रहा है। यहाँ पे किचन की एंट्री के पार्ट पे बिल्कुल स्टार्टिंग में ये वुड की जो हम लोगों ने शेल्फ्स आपको बना के दिखाई हैं, इस पे हम लोगों ने भी डेकोरेटिव आइटम्स रखी हैं। आप भी इस तरह से जो है अपना इंटीरियर का काम कर सकते हैं। फ्रिज का आपका प्रोविजन यहीं पे रहने वाला है। सैंपल है तो हमने आपको सिर्फ यहाँ पे छोटा फ्रिज लगा के दिखाया है, आप अपने हिसाब से बड़ा फ्रिज भी यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हैं। विला के हिसाब से, थ्री बेडरूम विला के हिसाब से इसमें यहाँ पे हम जो आपको किचन प्रोवाइड कर रहे हैं वो पैरेलल किचन प्रोवाइड कर रहे हैं। मेरी पूरी जो किचन है, अगर मैं किचन के कलर की बात करूं, dark brown, light colour, then mica का वाइट, और उसके अलावा यहाँ पे जो है हम लोग जो रोजवुड में आपको जो है हैंडल्स प्रोवाइड कर रहे हैं। तो पूरे किचन का जो लुक है ना वो इतना प्रीमियम लग रहा है, शायद आपको इस वीडियो में उतना क्लियर हो पा रहा है कि नहीं हो पा रहा, बट पर्सनली मुझे ये किचन बीइंग अ फीमेल बहुत ही अच्छी लग रही है। इसमें हम लोगों ने जो स्पेस को यूटिलाइज किया है वो भी आप देख सकते हैं। हर लेडी को घर में कुछ ग्लास कैबिनेट चाहिए, कुछ मुझे ओपन कैबिनेट चाहिए, चिमनी की स्पेस जो है वो मुझे कवर्ड चाहिए यहाँ से। उसके अलावा स्पेस यहाँ पे शेल्फ पे स्पेस ज्यादा ना हो तो माइक्रोवेव के लिए हम लोगों ने यहाँ पे पॉइंट के साथ आपको ऑप्शन दी हुई है। स्टोरेज कैबिनेट भी आपको मिल रही है। तो आपके पास जितनी भी चीजें आपकी इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स हैं वो सारी आपकी जो है वो शेल्फ पे नहीं रहने वाली हैं, उसके लिए बहुत सारे कैबिनेट्स जो हैं वो यहाँ पे अवेलेबल है। तो पर्सनली ये किचन मुझे बहुत ही अच्छी लग रही है। वेंटिलेशन पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पे हम लोगों ने ओपन एबल विंडो भी आपको दी है, प्लस साथ में आपको ये जो है हम लोग आपको डोर भी प्रोवाइड कर रहे हैं जो कि मेरी रियर बालकनी को असेस करने वाला है। मेरी रियर बालकनी में आप जितना भी चारों तरफ देखेंगे तो आपको ये पूरा टाइल वर्क जो है हम लोग यहाँ पे करके दे रहे हैं, ताकि बार-बार जो है इसको जो आउटर वॉल्स होती हैं वो बहुत ज़्यादा डर्टी हो जाती हैं सो थोड़े-थोड़े दिनों में ही, तो पेंट का आपको बार-बार चक्कर नहीं हो, इसलिए हम आपको ये भी प्रोवाइड कर रहे हैं। यहीं पे हम लोग आपको जो है एक वेट सेक्शन और प्रोवाइड कर रहे हैं। घर पे कोई छोटा-मोटा फंक्शन है, कोई पार्टी है, तो ये एरिया आप अपने पर्पस से भी यूज कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको ड्राई डाइनिंग और किचन दिखा दिया, तो ये एक रूम मेरे पास जो है वो ग्राउंड फ्लोर पे अवेलेबल रहेगा, बाकी दो रूम जो है वो मेरे पास फर्स्ट फ्लोर पे अवेलेबल रहेंगे। सबसे पहले मैं इसके साइज की बात करती हूँ। बेड के बाद आपके पास इतनी अच्छी खासी स्पेस बच रही है, बहुत ही अच्छी स्पेस है। आपको ये घर वर्क फ्रॉम होम है, वर्क स्टेशन बनाना चाहते हैं, कोई एक्स्ट्रा कैबिनेट बनाना चाहते हैं, काउच रखना चाहते हैं, तो आपके पास यहाँ पे ह्यूज स्पेस है। वेंटिलेशन पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पे भी हम लोगों ने जो है वो एक विंडो आपको जो है वो बना के दी है, ऑलरेडी बना के दी है। तो इसका जो मेरा वार्डरोब एरिया आ जाता है वो बिल्कुल सेपरेट आ जाता है। तो ये आ जाता है मेरा वार्डरोब एरिया, मेरे रूम के बिल्कुल सेपरेट एरिया में ये वार्डरोब एरिया आ जाता है। वार्डरोब एरिया है, आपको डबल स्टोरेज यहाँ पे जो है वो मिल रही है। उसी के साथ हम लोगों ने अच्छे से यूटिलाइज करने के लिए जो हम लोगों ने ड्रेसिंग एरिया है वो भी आपको यहीं पे बना के दिया है। अभी आप पार्ट देख रहे हैं, ये मेरा ग्राउंड फ्लोर का मेरा वॉशरूम आ जाता है। अब इस वॉशरूम की अगर मैं बात करूँ, ग्लास पार्टीशन जो है वो आपको एज इट इज ही मिलने वाली है। जितनी भी रिक्वायरमेंट एक वॉशरूम में आप नए मॉडर्न वॉशरूम में आप देखते हैं तो वो सारी चीज़ें आपको जो है वो यहीं पे मिलने वाली हैं। वेंटिलेशन पॉइंट ऑफ व्यू से एग्जॉस्ट जो है हम लोग आपको प्री इंस्टॉल्ड करके देने वाले हैं। क्योंकि मेरा जो बेडरूम एरिया है, बेडरूम एरिया में हम लोगों ने जो फॉल सीलिंग यूज करी है, यहाँ पे हम लोगों ने क्योंकि वुडन वर्क ऑलरेडी बाहर काफी हो चुका है, तो यहाँ पे स्ट्रिप लाइट के साथ स्मॉल एलईडी लाइट्स के साथ हम लोगों ने जो है फॉल सीलिंग बहुत ही डिफरेंट स्टाइल से आपको करके दी है। आपके घर में कोई छोटा बच्चा है, आपको वो लगता है आगे सीजन भी ऐसा आने वाला है, गर्मियों का सीजन आने वाला है, मुझे घर में मेरे बच्चे के लिए कोई स्पेस चाहिए, तो यहाँ पे आपके बेड के अलावा आपके पास इतनी अच्छी खासी स्पेस है कि आपका बच्चा कभी ये फील नहीं करेगा या आप ये फील नहीं करेंगे कि मेरे पास इस घर में स्पेस नहीं बच रही है। चलते हैं हम अपने फर्स्ट फ्लोर की तरफ। फर्स्ट फ्लोर पे एंटर करते हैं। यहाँ पे सेंटर में आपको जो है ये मेरी कॉमन लॉबी मिलने वाली है। एक बेडरूम मेरा एक साइड पे आ जाएगा तो दूसरा बेडरूम बिल्कुल ऑपोजिट डायरेक्शन में है।
तो चल रहे हैं अपने सेकंड बेडरूम की तरफ। मेरे सेकंड बेडरूम में जैसे ही आप एंटर करते हैं तो नॉर्मली आपको जो विला में नहीं मिलता है वो मिलता नहीं आपका स्टोर। तो ये मेरे पास यहाँ पे अवेलेबल है स्टोर, विंडो के साथ अवेलेबल है। आप इसको स्टोरेज पॉइंट ऑफ व्यू से कैबिनेट बना के अपनी स्टोरेज बढ़ाना चाहते हैं तो भी, मंदिर बनाना चाहते हैं फर्स्ट फ्लोर पे तो भी बना सकते हैं। मैंने आपको अपने ग्राउंड फ्लोर पे वैसे मंदिर तो दिखाया ही है, तो मंदिर का स्पेस तो आपके पास वहां पे है ही है। तो अगर आप बच्चे के लिए यहाँ पे स्टडी टेबल के साथ कोई स्टडी रूम भी बनाना चाहते हैं तो ये ऑप्शन आपके लिए बिल्कुल कंसिडरेबल है। आपके पास यहाँ पे लाइट का, वेंटिलेशन का कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए चलते हैं हम अपने बेडरूम की तरफ। ये आ जाता है मेरा बेडरूम का स्पेस। आप मेरे किसी भी बेडरूम को देखेंगे तो आपको ऐसा नहीं लगेगा कि बेडरूम में बेड लगाने के बाद आपके पास कोई स्पेस ही नहीं बच रही है। इस बेडरूम में भी मेरे आप देख पाएंगे बेड के सामने आपको जो है काफी ओपन एरिया मिल रहा है और उसके साथ ये एलईडी पैनल जो है हम लोग पैनलिंग के साथ आपको यहाँ पे एज it is ही देने वाले। आ जाता है मेरा छोटा सा एक और एरिया, जैसे आप अपना कोई इवनिंग टाइम में आप अपना चाय को एंजॉय करना चाहते हैं तो यहाँ पे इस सिटिंग पॉइंट पे बैठ के आप उसे एंजॉय कर सकते हैं। यहाँ पे भी हम लोग एलिवेशन पॉइंट को ध्यान में रखते हुए यहाँ पे भी थंडर शीट्स का बहुत अच्छा यूज किया है। एलिवेशन आपका जो है वो बिल्कुल कमाल होने वाला है। ये मेरी बालकनी नहीं थी, ये मेरा वो पॉइंट था जहाँ पे आप अपनी शाम की चाय जो है वो इंजॉय कर सकते हैं, आपके पेरेंट्स बैठ सकते हैं। मेरा जो बालकनी एरिया आ जाता है वो यहाँ पे आ जाता है। ये मेरे फर्स्ट फ्लोर पे मेरी फ्रंट की जो है वो बालकनी रहने वाली है। इस बालकनी की भी अगर मैं स्पेस की बात करूं, आपको अच्छी खासी यहाँ पे भी इसको जो है वो स्पेस मिलने वाली है। उसके अलावा ग्लास में आप हम लोग इसको जो है रेलिंग आपको ग्लास में प्रोवाइड कर रहे हैं और एलिवेशन पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पे भी हम लोगों ने है शीट का जो है बहुत अच्छे से यूज किया है। गेट देख पा रहे हैं वीडियो में, ये मेरी सोसाइटी का इन आउट गेट होने वाला है। तो ये सोसाइटी जैसे मैंने आपको पहले ही बताया था, मेरे जितने भी इसमें विलाज हैं वो सारे जो हैं वो आपको गेटेड सोसाइटी के अंदर मिलने वाले हैं। आपको आगे जो दिखाने वाली हूँ, मेरे इस रूम का वार्डरोब एरिया दिखाने वाली हूँ। ये आ जाता है मेरे इस रूम का वार्डरोब एरिया। ये पूरा वार्डरोब एरिया के साथ यहाँ पे हम लोग आपको जो है वो ड्रेसिंग जो है वो भी बना के दे रहे हैं आपको। वार्डरोब की अगर मैं क्वालिटी की बात करूं, पूरी मशीन मेड आपको जो है ये वार्डरोब मिलने वाली हैं और बहुत ही प्रीमियम लुक के साथ जो है वो आपको ये मिल रही हैं। हम अपने सेकंड बेडरूम के सेकंड वॉशरूम की तरफ, तो ये आ जाता है मेरा सेकंड वॉशरूम। यहाँ पे भी आपको ये ग्लास पार्टीशन जो है वो एज it is ही मिलने वाली है। उसके अलावा अगर आप टाइल्स में देखेंगे तो प्रॉपर आपको ऊपर से नीचे तक रूफ टॉप तक आपको ये पूरा टाइल वर्क भी मिलने वाला है। और वेंटिलेशन के लिए हम लोगों ने हर विंडो, हर वॉशरूम में आपको हर विंडो प्रोवाइड करी है ताकि आपको सफोकेटेड नहीं फील हो।
मेरे जितने भी रूम है वहाँ पे अगर मैं लाइट की बात करूँ, यहाँ पे भी अभी आप देख पा रहे होंगे आपको नेचुरल लाइट जो है वो पूरे घर में फील होने वाली है, धूप आने वाली है घर में। तो जिस घर में नॉर्मली धूप रहती है तो उसमें पॉजिटिविटी जो है वो बहुत ही अच्छी रहती है। चलिए अब चलते हैं हम लोग अपने थर्ड बेडरूम की तरफ। थर्ड बेडरूम ये है, ये मेरा मास्टर बेडरूम होने वाला है। ये मास्टर क्यों है वो मैं आपको दिखाने वाली हूँ। सबसे पहले मैं इसकी भी आपको जो है वो स्पेस दिखाने वाली हूँ। बेड लगने के बाद आपके पास बहुत अच्छी स्पेस आ रही है। नॉर्मली हम जितने फ्लैट्स देख रहे हैं या विलास देखते हैं ना, तो हम ये सोचते हैं मेरा बच्चा सारा दिन बेड पे बैठा रहेगा, मेरे पेरेंट्स भी सारा दिन जो है वो बेड पे बैठे रहेंगे। तो यहाँ आपको वो दिक्कत नहीं आने वाली है। आपके पास इतनी अच्छी स्पेस है, आप वर्क स्टेशन बनाना चाहें, स्टडी टेबल बनाना चाहें, बच्चे को एक खुला एटमोसफेयर देना चाहें, तो मेरे पास यहाँ पे बहुत ही अच्छी स्पेस है। एलईडी पैनल आपका लगा हुआ है, बेड आपका लगा हुआ है, साइड टेबल आपके लगे हुए हैं, फॉल सीलिंग जो है हम लोग आपको वो एज इट इज इसमें करके देने वाले हैं। और यहीं से मैं आपको दिखाना चाहूंगी अपना मास्टर बेडरूम का वार्डरोब एरिया। ये आ जाता है मेरे मास्टर बेडरूम का वार्डरोब एरिया। ये वार्डरोब एरिया नहीं, बेसिकली हम इसे जो बोल सकते हैं, हम अपना वॉक इन क्लोजेट बोल सकते हैं। बिग साइज में आपको ये जो है पूरा वार्डरोब एरिया मिलने वाला है। आपको इसमें यहाँ पे इस साइड पे भी वार्डरोब एरिया मिल रहा है और यहाँ पे भी आपको स्लाइडिंग डोर के साथ ये वार्डरोब एरिया जो है वो पूरा मिलने वाला है। इसमें भी हम लोगों ने बहुत छोटी-छोटी चीज़ों का ध्यान रखा है कि आपके बड़े छोटे लेंथ के जो भी कपड़े होते हैं उनको हैंग करने के लिए आपके पास प्रॉपर स्पेस है। उसके अलावा अगर मैं बात करूँ यहाँ पे मैं ड्रेसिंग एरिया भी जो है वो आपको यहीं पे हम लोग जो है वो बना के दे रहे हैं। यहाँ पे भी आपके पास स्टोरेज के लिए बहुत अच्छी स्पेस निकल के आ रही है। बेडरूम का साइज, वार्डरोब का साइज देखने के बाद यहाँ पे मैं मास्टर बेडरूम का वॉशरूम भी दिखाने वाली हूँ। ये वॉशरूम भी अगर आप देख पा रहे हैं बहुत अच्छी खासी स्पेस के साथ आपको ये वॉशरूम मिलने वाला है। इसमें भी हम ग्लास पार्टीशन आपको एज इट इज करके देने वाले हैं। टेबल टॉप के साथ वैनिटी आपको मेरे हर वॉशरूम में मिलने वाली है। यहाँ पे थोड़ी सी बड़ी मिल रही है क्योंकि ये मास्टर बेडरूम है। और वॉशरूम में भी हम लोगों ने जैसे बताया था मैंने आपको, वेंटिलेशन के लिए हम लोगों ने विंडोज भी आपको प्रोवाइड करी हैं और आपको एग्जॉस्ट भी ये जो हम लोग प्री इंस्टॉल करके दे रहे हैं। ये कुछ पॉइंट ऐसे होते हैं जो हम लोग मिस करते हैं कि हमें घरों में नहीं मिलते हैं। जो छोटे-छोटे ये एलिवेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ध्यान में रखते हुए हम लोगों ने लुक इसको जो दी है वो बहुत ही अच्छी दी है। ये चीजें हम लोग मिस करते हैं जब हम कोई बना बनाया घर लेते हैं। तो अब यहाँ से एंट्री ले रहे हैं हम लोग अपने रियर बालकनी की तरफ। ये मेरी जो रियर बालकनी है मेरे मास्टर बेडरूम को असेस करती है, तो मास्टर बेडरूम में भी आपका वेंटिलेशन पॉइंट ऑफ व्यू से कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। जाइएगा मत, मेरी वीडियो को पूरा देखिएगा। यहीं से हम लोग अपनी इंटरनल स्टेयर से अब हम चल रहे हैं अपनी रूफ की तरफ।
आप मेरे सेकंड फ्लोर पे एंटर करते हैं तो सेकंड फ्लोर पे भी हम लोगों ने आपको यहाँ पे जो है एक स्टोरेज पॉइंट यहाँ पे भी बना के दिया है। घर का कोई ऐसा सामान है जो आप नहीं यूज़ करते हैं तो आप यहाँ पे स्टोर कर सकते हैं। उसके अलावा इन्वर्टर की ऑप्शन हम लोगों ने आपको यहाँ पे दी हुई है, तो आप अपना इन्वर्टर भी है जो यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हैं। पे भी जो है वो आपको प्रॉपर पूरा टाइल वर्क जो है वो पूरा करके दिया है, लेकिन टाइल वर्क के साथ साथ आपके घर की ब्यूटी को एनहांस करने के लिए यहाँ पे हम लोगों ने आपको ये इवनिंग टाइम स्पेंड करने के लिए ये एक सिटिंग पॉइंट बना के दिया है। मेरा ये सिटिंग पॉइंट जो है नॉर्मली हमें नहीं मिलता है, कहीं भी विला में हम लोग जाते हैं तो हमें बाद में ये ऐड ऑन करवाना पड़ता है, बट ये मेरे घर की यूएसपी है कि आप अपने इवनिंग टाइम के लिए अपने घर में कोई छोटी मोटी पार्टी कर रही है उसके लिए ये पॉइंट आप जो है वो अपना सिटिंग पॉइंट गजीबो बनाना चाहते हैं। यहाँ से जो मैं आपको दिखाने वाली हूँ, ये दिखाने वाली हूँ अपने विला का व्यू। ये जो व्यू है आपको मैं इवनिंग टाइम की भी फोटो जो है वो इसमें एक बार ऐड ऑन कर दूंगी ताकि आप देख पाएँ कि विद लाइट इफेक्ट के साथ ही जो व्यू है वो इवनिंग टाइम में कैसा आने वाला है। मेरे पास यहाँ पे जो इन्वेंट्रीज अवेलेबल हैं, बहुत ही लिमिटेड इन्वेंट्रीज अवेलेबल हैं, आप देख पा रहे हैं बहुत ही लिमिटेड विलाज अवेलेबल हैं। ऐसा नहीं है कि मेरे पास 100-200 विला हैं तो आप टाइम लेके कभी भी आ सकते हैं, बहुत लिमिटेड से विला हैं। अगर आप कंसीडर करते हैं इस विला को, इसकी जो कनेक्टिविटी है मैंने आपको बताया पटियाला रोड से ये कनेक्टेड है मेरा विला। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट मेरे पास 5 विला जो हैं वो रेडी हैं, बाकियों के भी सुपर स्ट्रक्चर जो हैं वो रेडी हो चुके हैं। तो जल्दी से जाइए, विजिट का प्लान कीजिए। इसको प्लान करने के बाद, इसकी चीज़ें देखने के बाद शायद आप इसे डिनाई नहीं कर पाएंगे। तो विला कंसीडर कर रहे हैं, इस विला को देखने के लिए नीचे दिए नंबर पे कॉल ज़रूर कीजिए। मेरे चैनल को जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मेरी वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और मेरी वीडियोस पे कमेंट ज़रूर करिए। आप बताएं कि आपको और आगे कौन सी वीडियोस देखना चाहते हैं, कौन से बजट में देखना चाहते हैं, इनफैक्ट कौन सी लोकेशन पे देखना चाहते हैं। तो आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से ही हम चाहते हैं कि हम अपनी अगली वीडियोस लेके आया करें। Thank you so much from EKAV Group.